Hello everyone, welcome to another video. आज के वीडियो में हम बात करेंगे Michael Burry ने सेल कर दिए हैं अपने सारे स्टॉक्स। जिनको नहीं पता Michael Burry कौन है, Michael Burry is the investor जिस पे द बिग शॉर्ट मूवी लिखी गई है। उन्होंने 2008 का क्रैश प्रेडिक्ट किया था। उन्होंने जो क्रैश अभी चल रहा है, हमने देखा 2021 के एंड से क्रैश हो रहा है, वो भी उन्होंने प्रेडिक्ट किया था, ऑल्दो वो 6 मंथ ऑफ थे। एंड अब उन्होंने बोला कि एक मेगा क्रैश आ रहा है and he has sold almost all his stocks. तो उसके बारे में हम बात करेंगे। We will look at the BTC chart in 4 hours, 1 day and 1 week time period. थोड़ा S and P 500 and Nasdaq को लेके भी हमें बात करनी है। And the BTC dominance is at a very critical point. तो उसका क्या मतलब है, क्या आपको ऑल्ट्स बाय करने चाहिए या सेल करने चाहिए, वहाँ पे भी हम एक डिस्कशन करेंगे। तो चलो चलते हैं charts की साइड। सॉरी कल वीडियो नहीं आई थी because I was busy celebrating the Independence Day, तो होपफुली आप लोगों ने भी एंजॉय किया होगा। Also today is the last day of the Independence Day sale for my course on Udemy. So if you want to buy the technical analysis course at a discount, अगर आप सोच रहे थे कि अब बाय करूँ ना करूँ, तो today is the last day, तो आप डिसाइड कर लेना, लिंक आपको नीचे मिल जाएंगे। Now let's get to the charts and देखते हैं मार्केट में क्या चल रहा है। तो सबसे पहले एज यूजुअल हम 4 आवर के चार्ट से स्टार्ट करते हैं, then हम टाइम पीरियड को इंक्रीज करेंगे। तो 4 आवर के चार्ट पे हमें क्या देखने को मिल रहा है? सो 4 आवर के चार्ट पे हमें देखने को मिला कि कल मार्केट थोड़ा सा नीचे गया, आप देख सकते हो market has gone down, around 3% का डाउनवर्ड मूवमेंट हमें देखने को मिला। लेकिन द इंटरेस्टिंग थिंग इज कि अभी भी हम 10 डे मूविंग एवरेज से ऊपर हैं, तो यहाँ पे वो एज अ सपोर्ट काम कर रहा है। जब डेली क्लोजिंग होगी तो पता चलेगा कि ये कहाँ पे क्लोज होता है। अगर हम यहाँ पे पैटर्न्स ढूंढें तो हमको यहाँ पे एक डबल टॉप देखने को मिल सकता है जिसका नेक रफली यहाँ पे है, तो if this breaks this could be bad news for BTC। बाकी कुछ लोगों को यहाँ पे ट्रिपल टॉप भी दिख रहा होगा, ठीक है, मतलब एक reversal pattern kind of form हो रहा है 4 आवर के टाइम पीरियड में। एंड अगर अभी हम 4 आवर का ट्रेंड देखें तो this is indicating कि अभी हम अप ट्रेंड में ही हैं, although it is slowing down a little. आप देख सकते हो वॉल्यूम भी यहाँ पे डिक्रीज हो रही है। रेड वॉल्यूम अगर कम होती है तो that is also a bearish signal, अगर ज्यादा होती है that is also a bearish signal. केवल ग्रीन वॉल्यूम को ज्यादा होना जरूरी होता है for a good bullish signal, ठीक है। तो यहाँ पे रेड वॉल्यूम इज लो, लेकिन we don't have a concrete signal की मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा, तो हम यहाँ पे वेट करेंगे मार्केट का कि यहाँ पे एटलीस्ट हमें नेक ब्रेक दे। मैं तो 23,400 डॉलर्स के एरिया का ब्रेक एक्सपेक्ट कर रहा हूँ क्योंकि वहां पे 20 डे मूविंग एवरेज भी है। हमने देखा था कि मार्केट बहुत तेजी से बढ़ा यहाँ से एंड यहाँ से काफी डिस्टेंस आ गया था 20 डे मूविंग एवरेज के बीच में। तो 20 day moving average sort of a magnet काम करती है, तो प्राइस बार बार इसके पास आ ही जाता है या ये प्राइस के पास आ जाती है। तो अभी हम वही देख रहे हैं कि ये करेक्ट हो रहा है 20 डे मूविंग एवरेज तक। हमें देखना है कि क्या यहाँ से बाउंस आएगा या फिर ये इसको ब्रेक कर देगा डेली टाइम पीरियड में, तो that is important. इसका एक एग्जांपल हम यहाँ पे भी देख सकते हैं। जब bitcoin का प्राइस यहाँ से रैली किया था एंड ये 20 डे मूविंग एवरेज से बहुत दूर चला गया था, उसके बाद ये धीरे धीरे करके वापस इसके पास आ गया। यहाँ पे भी हमने ये देखा था, फिर ये वापस इसके पास आ गया। तो it comes, ठीक है, हाँ, आना होता है इसको।
अगर नहीं आता है तो बहुत ही अनस्टेबल ग्रोथ होती है, तो that is also not good. तो यहाँ पे थोड़ा बहुत वेट करना पड़ेगा हमें 20 डे मूविंग एवरेज के इसके पास आने का, then we can say कि हम यहाँ पे बड़ी बाइंग कर सकते हैं। ऑलमोस्ट डेढ़ हफ्ते से मैं आपसे बोल रहा हूँ कि I am doing pilot buying, I am doing pilot buying. मैंने अभी बड़ी बाइंग नहीं करी है एंड द रीजन is कि हमने अभी भी ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करा है। तो this is a very important resistance and अभी जो सिचुएशन चल रही है that is the reason कि हम यहाँ पे पायलट बाइंग कर रहे थे। अगर हम बड़ी बाइंग करते तो हम ज्यादा टेंशन में होते। जो लोग बड़ी बाइंग या फिर ट्वेंटी एक्स लेवरेज पे लॉन्ग लेके बैठे होंगे उनको ज्यादा टेंशन होगी। जिन लोगों ने छोटा छोटा पैसा इन्वेस्ट करा है वो यहाँ पे फिर भी टेंशन फ्री होंगे। And by pilot buying I mean कि less than 5% of my portfolio is invested for this upside rally. Next हम बात करते हैं बीटीसी की in a larger time frame. तो this is our larger time frame chart and यहाँ पे हमें क्लियरली दिख रहा है कि हम एक चैनल में मूव कर रहे हैं। ये चैनल मैं आपसे ऑलमोस्ट डेली डिस्कस करता हूँ। हम इसको वन डे के पीरियड में एंड वन वीक के पीरियड में देखते हैं। तो इंपॉर्टेंट थिंग is कि इस चैनल में जो मूवमेंट हो रही है वो बार बार एक अच्छा हायर हाई बना रही है। तो this is a good upside moving channel. आप देख सकते हैं थोड़ा सा यहाँ पे करेक्शन ले रहा है, that is good, चलेगा हमें, यहाँ पे कोई टेंशन की बात नहीं है। हम देख सकते हैं कि इस चैनल का जो नया डाउनवर्ड मूवमेंट होना चाहिए twenty two thousand nine hundred seventy six almost twenty three के तक हमें कोई टेंशन नहीं होनी चाहिए। फिर we should go make another high. तो यहाँ पे इट्स ऑल गुड। ये चैनल हमें अपसाइड ब्रेक करना है for a good upside movement. अगर हम यहाँ पे डेली पे देखें तो आपको दिख जाएगा कि 10 day moving average is acting as a support and अगर वो फेल होता है तो हमारे पास 20 day moving average and 200 weekly moving average है। तो ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स हैं, ये ब्रेक होते हैं तब हमें पैनिक करना चाहिए। एंड 22,950 पे हमारा वीकली मूविंग एवरेज सपोर्ट है जो कि हमारे चैनल से भी कोइंसाइड करता है, तो that is very good and एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह काम करेगा। तो मैं यहाँ पे फिलहाल बीटीसी पे ही फोकस कर रहा हूँ, उसी के अकॉर्डिंग सारे altcoins मूव करते हैं। एंड नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे बीटीसी डोमिनेंस के बारे में, because the altcoins are suffering. क्या रीजन है उसका, वो डोमिनेंस हमें पता चलता है। तो डोमिनेंस अभी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट पे है। अगर हम ऑब्जर्व करें तो this is the dominance channel जिस पे डोमिनेंस मूव करती है एंड ये मई 2021 से इसमें मूव कर रही है। तो तब से लेके अब तक का बॉटम जो रहा है वो 39% रहा है and this is the support जहां से जनरली हमारी डोमिनेंस बाउंस करती है। इसके ब्रेक होने के चांसेस बहुत कम होते हैं, लेकिन हम देख सकते हैं कि we are in a down trend since 10 June. 10 जून से लेके हम डाउन ट्रेंड में है। 10 जून में हमारा बीटीसी का बहुत बड़ा एक डंप आया था, अगर आपको याद होगा तो this is the 10 June dump, यहाँ पे था 10 जून का डंप एंड उसके बाद से धीरे धीरे डोमिनेंस अब रिकवर कर रही है। तो dominance is trying to recover and आप देख सकते हो कि यहाँ पे एक छोटा सा जंप आया था जिसके कारण altcoins थोड़े से दिक्कत में आए थे। फॉर अ गुड रिकवरी हमें क्या चाहिए होता है, एक बार डोमिनेंस का हम रिफ्रेशर कोर्स कर लेते हैं। तो this is the BTC dominance chart, ठीक है। तो अब यहाँ से BTC dominance if it goes up and BTC का प्राइस गोज अप तो हमें altcoins पे दिखेगा और ब्लीडिंग। अगर dominance goes up but BTC का प्राइस गोज डाउन तो ऑल्ट्स में दिखेगा हमें बहुत बड़ा डंप। इसका मतलब होता है पैसा altcoin से भी निकल रहा है, बीटीसी से भी निकल रहा है, मतलब पूरे क्रिप्टो मार्केट से निकल रहा है। अगर dominance goes up and BTC is in a sideways channel तो हमारे पास altcoins भी साइडवेज चैनल पे जाते हैं। इसका मतलब है कि हमें अक्यूमुलेट करना होता है। तो करंटली हम क्या देख रहे हैं, डोमिनेंस यहाँ से बाउंस ही करेगा, maybe it will go down to 39% then bounce. तो हमें गोज अप वाले सिनारियोज पे ज्यादा फोकस करना है एंड उसके अकॉर्डिंगली bitcoin कैसा रिएक्ट करता है उस पर हमारी ऑल्ट कॉइन्स की बाइंग स्ट्रैटेजी यहाँ पे दिखनी चाहिए। तो लैटरलाइज करना होता है साइडवेज मूवमेंट। तो यहाँ से डोमिनेंस अगर ऊपर जाती है एंड bitcoin के प्राइस पे ज़्यादा मूवमेंट नहीं देखने को मिलता है, तो you need to accumulate some altcoins, क्योंकि उसके बाद डोमिनेंस नीचे आएगी एंड ऑल्ट कॉइन्स ऊपर जाएंगे। रिसेंटली हमने देखा BTC dominance go went down and BTC का जो प्राइस है वो ज़्यादा मूव नहीं करा। हम देख रहे हैं कि बीटीसी का प्राइस काफ़ी दिन से इसी एरिया में है, तो उसके अकॉर्डिंगली हमारे पास गए थे ऑल्ट कॉइन्स ऊपर, ठीक है। तो that's how dominance works, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। Next let's talk about Michael Burry and he said that he sold all of his stock. तो यहाँ पे एक थोड़ी सी सेंसेशनल न्यूज़ है क्योंकि Michael Burry is a big investor, तो काफ़ी सारे लोग इसको फॉलो करते हैं एंड इस पे मूवी भी सबने देखी होगी, काफ़ी अच्छी मूवी थी एंड उन्होंने बहुत स्मार्टली प्रेडिक्ट किया था 2008 का मार्केट क्रैश। अब इन्होंने बोला था कि 2021 के मिड में मार्केट क्रैश करेगा, लेकिन ये सिक्स मंथ्स लेट थे, जहां तक अगर आपने वीडियोस देखी होंगी यूट्यूब पे। तो यहाँ पे इन्होंने भी बोला है कि एक मार्केट क्रैश आने वाला है, that's why he is selling out of all the shares. So should we listen to him और should we not listen to him? I think हमें इनके बात, इनकी बात सुननी चाहिए, लेकिन हमें अपना पोर्टफोलियो खाली नहीं करना चाहिए। He is at a very different position than you and I, and इनका हो सकता है पोर्टफोलियो स्टॉक भी काफ़ी डिफरेंट टाइम पीरियड के हिसाब से हो, तो you should not be blindly following any of the big investors, चाहे वो कितने भी बड़े नॉलेजेबल हों आपसे। आपको अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी, आपको अपने इन्वेस्टमेंट गोल्स ध्यान में रखने चाहिए। मैं पर्सनली क्या करता हूँ, I try to look at trends कि one day, one week, four hours इनमें ट्रेंड कैसा है। If trend is up we ride the trend, जैसे ही ट्रेंड हमें रिवर्स होता हुआ दिखता है we get out of it. उसमें कभी-कभी हो जा, हो जाता है हमें पाँच दस परसेंट का loss, but mostly trend ride करके हम अच्छा पैसा ही कमाते हैं। तो that is my investing strategy. अगर ये बोल रहे हैं कि मार्केट will go down, तो हमें दिखेगा कि ट्रेंड यहाँ पे ब्रेक हो रहा है, हमारे स्टॉप लॉस सेट होंगे and we will be out of the market. But if he is wrong and market goes up, you will miss the rally. Michael Burry has a lot of money, so he will still survive, he has a lot of knowledge, he can still make money if he is wrong. If you follow him blindly then आप केवल अपना लॉस करवा सकते हो, तो कीप that in mind. बाकी आप जो करना चाहे आप कर सकते हो। Next, next let's talk about S and P 500। तो S and P 500 has very good support right here, आप देख सकते हो 41,085 is a good support. यहाँ पे दो तीन चार बार टेस्ट हुआ है। We also have all the daily moving averages coming. अब यहाँ पे मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आज शायद मार्केट थोड़ा सा नीचे जाएगा। रीजन क्या है? रीजन क्या है, हम सारी मूविंग एवरेजेस से काफी एक्सटेंड हो गए हैं, तो we need a retest here. तो there is a good chance कि market will come down and retest it. और इसी का chance I guess US markets भी देख रहे हैं, क्योंकि these are negative, some positive हैं सम नेगेटिव हैं। ऑल्दो 0.2% ही है, तो this can flip very quickly. कल भी ऐसे ही था, तो बहुत जल्दी यहाँ पे फ्लिप हुआ था। नथिंग कैन बी सेड ढंग से, तो यहाँ पे take it with a grain of salt. Look at Nasdaq now, जो कि हमारा टेक स्टॉक्स को करता है। यहाँ पे भी आप देख रहे हो मूविंग एवरेज बहुत एक्सटेंड हो गए हैं, तो there is a decent chance कि यहाँ पे भी एक पुल बैक या फिर साइडवेज मूवमेंट हमें देखने को मिलेगा। तो don't be alarmed with it अगर ये होता है, क्योंकि मूविंग एवरेज टेस्ट करना भी यहाँ पे जरूरी है। Now let's look at some on chain data at cryptoquant dot com. तो क्रिप्टो क्वांट में हमें क्या दिख रहा है कि एक्सचेंज के रिजर्व बढ़ गए हैं, that is a negative thing. इसके बाद हमें देखने को मिल रहा है फंडिंग रेट्स आर पॉजिटिव, मतलब काफी सारे लोग लॉन्ग है, तो यहाँ पे एक लॉन्ग स्क्वीज आ सकती है, लोग लॉन्ग को लिक्विडेट करने की कोशिश कर सकते हैं, तो there might be a quick dump या फिर एक क्विक कैंडल आ सकती है नीचे की साइड, तो उसको ध्यान में रखना। That's why we are not taking any leverage entries right now. अगर आप स्पॉट पोजीशंस में हो तो वेट करो, अगर हमारा ट्रेंड यहाँ पे नेगेटिव हो जाता है या फिर हम मूविंग एवरेज के सपोर्ट ब्रेक करते हैं then we can exit it. यहाँ पे रिस्क टू रिवॉर्ड ठीक ठाक है, फाइव सिक्स परसेंट का लॉस होगा तो कोई बात नहीं, वो हम ले सकते हैं क्योंकि हमने डिसेंट पैसे ऑलरेडी कमा लिए हैं। तो that was it for this update guys. कैसी लगी आज की अपडेट हमें कमेंट करके जरूर बताएं। If you are looking to learn technical analysis, the course is on a discount. आज लास्ट डे है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। Thank you for watching, I will see you in the next video.
Yeah, uh, yeah, no बजे रिपीट पे ये बीट गोरी पैग खींचे नीट लफ्ज मेरे हथियार पहली चोट में के सीन जैसे गिलटीन रगो मैं बैरा निकोटीन नशीला पदार्थ जैसे।